औरंगाबाद के रफीगंज थाना क्षेत्र की एक नाबालिग लड़की है जिसको उसके पिता डांट देते हैं और उसके बाद वो अपने पिता से गुस्सा होकर के अपने चाची के पास चली जाती है। चाची के पास जब वो पहुंचती है तो चाची उसको नशीली दवा खिला देती है और उसके बाद उस बच्ची का सौदा कर दिया जाता है। उस बच्ची को रफीगंज रेलवे स्टेशन पर ले जा करके बेच दिया जाता है और जब इस मामले का खुलासा होता है तो सब लोग हैरान रह जाते हैं। अब पूरा माजरा क्या है हम आपको विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। 27 जून को औरंगाबाद की एक बच्ची जिसके पिता ने उसको डांट दिया था, अपने पिता से गुस्सा हो गई थी और इसलिए वो अपना घर छोड़ देती है और अपने चाचा चाची के पास रहने चली जाती है। चाची के पास जब वो पहुंचती है तो चाची उसको खाना खिलाती है और खाने में ही नशीली दवा मिला दिया जाता है, जिस कारण से बच्ची खाते ही बेहोश हो जाती है। उसके बाद बच्ची को उसकी चाची शहजादी बेगम उठाती है और उठा करके सीधा पहुंच जाती है Rafiganj railway station. Rafiganj railway station पर पहुंचने के बाद कुछ अन्य लोगों के साथ मिलकर के उस बच्ची को बेच दिया जाता है और इधर उस बच्ची के माँ-बाप जो है परेशान हो रहे थे। इधर उस बच्ची के माता ने रफीगंज थाने में जाकर के एक रिपोर्ट लिखवाई कि 27 जून को मेरी बेटी जो है घर से कहीं चली गई है, जो नाबालिग है और अब कहीं मिल नहीं रही है। पुलिस परेशान हो गई, पुलिस खोजबीन करने के लिए टीम का गठन कर दिया गया और उसके बाद पूरी जगह तफ्तीश की जा रही थी और तभी बच्ची को औरंगाबाद से उठा करके ले जाया जाता है बनारस। फिर बनारस से जिस व्यक्ति ने उसको खरीदा था वो वापस से मुजफ्फरपुर लेके आता है। मुजफ्फरपुर में उस बच्ची के साथ गलत करने का प्रयास किया जाता है और फिर बच्ची किसी तरह अपने आप को बचाती है और भाग करके एक ट्रेन में बैठती है। वो जिस ट्रेन में बैठती है वो ट्रेन उस बच्ची को चेन्नई लेकर के पहुंच जाता है। मतलब औरंगाबाद से भागी हुई बच्ची अब सीधा चेन्नई पहुंच चुकी थी और चेन्नई जब पहुंचती है तो चेन्नई का एक स्थानीय व्यक्ति जो है उस बच्ची को पकड़ लेता है और पकड़ने के बाद उसको जब इस मामले की जानकारी होती है तो वो चेन्नई के एक लोकल थाने में ले जाता है, उस बच्ची को वहां पे सुपुर्द कर देता है और उसके बाद थाने के द्वारा संपर्क किया जाता है बिहार के औरंगाबाद के रफीगंज थाने से और इस मामले की खुलासा होती है। उसके बाद रफीगंज थाने वाले जो, अ, पुलिस प्रशासन थी वो चेन्नई पहुंचते हैं, उस बच्ची को लेकर के अपने साथ आते हैं और फिर उस बच्ची का बयान दर्ज किया जाता है। बच्ची का बयान जब दर्ज किया जाता है तो बच्ची बताती है कि वो 27 जून को अपने पापा से नाराज होकर के अपने चाची के पास चली गई थी और चाची ने उसको नशीली दवा दी और उसके बाद वो बच्ची बेहोश हो गई। जब उसका होश खुला तो वो मुजफ्फरपुर में थी और मुजफ्फरपुर से वो जिस ट्रेन में भाग करके बैठी उसने सीधे उसको चेन्नई पहुंचा दिया। उसके बाद का मामला जब प्रकाश में आया, तो चाची के को गिरफ्तार किया गया और चाची को गिरफ्तार करने के बाद अब पुलिस इस मामले की खोजबीन कर रही है कि आखिर चाची के साथ और कौन-कौन से लोग थे जिसने मिलकर के इस मामले को अंजाम दिया, क्योंकि खरीदने वाले और बेचने वाले एक व्यक्ति नहीं थे, अलग-अलग लोग थे और इस कारण से पुलिस जो है अब इस मामले की जांच कर रही है। लेकिन आप इस बात को समझिए कि कैसे एक नाबालिग बच्ची अपने पिता से गुस्सा हो जाती है, अपने चाची के पास जाती है और चाची उसका सौदा कर देती है, उसको दूसरे किसी व्यक्ति के पास बेच देती है। मान लीजिए अगर उस बच्ची का होश नहीं खुला होता, वो होश में नहीं आई होती, तो शायद वो बच नहीं पाती और फिर किसी और धंधे में चली जाती। और एक नाबालिग सी बच्ची जिसका अपना कोई दोष नहीं था, वो एक ऐसे माया जाल में फंस जाती, एक ऐसे जाल में फंस जाती जिससे शायद वो कभी बाहर ही नहीं निकल पाती। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।